नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल UK वीडियो वोल्ट में दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पहाड के भोटिया नसल के कुट्टे के बारे में तो हमारा यह वीडियो अंध तक देखिए और जानिए भोटिया कुट्टे की सबसे बड़ी खाशियत क्या है भोटिया प्रजाती तिबदन मस्टिफ का ही एक रूप है जो दुनिया में सबसे महंगी प्रिव में से एक है भोटिया कुत्ते को भोटिया या भोटी के नाम से भी जाना जाता है पहार का भोटिया कुत्ता बाग और तेन्वों से भी अकेले भिड़ जाता है और इनकी ताकत का अंदाजा आप इसी बाद से लगा ले सकते हैं कि तेनवे और गुलदार भी इनके सामने टिक नहीं पाते हैं भोटिया की सबसे बड़ी खासियत क्या है तो चलिए ये भी आपको बता देते हैं भोटिया कुटों की सबसे बड़ी खासियत होती है उनका सांत स्वभाव ये जितने इफसान दिखते हैं उतने ही खतरनाक होते हैं बाकी के आमकुत्तों की तरह अनायास भौपना इन्हें पसंद नहीं होता बलकि बड़ी सजगता से ये पहरदारी करते हैं इनकी तेज निगाहें, भारी जबड़ा, सुडाल और गठीला बदन, रौपदार चहरा इनकी खास पहचान है जो इन्हें आमकुत्तों से अलग बनाती है भौटिया कुत्ता ये नाम जब किसी इनसान के जुबान पर आता है तो दुनिया के बाकी नसलों के जो गुत्ते हैं वो इसके सामने फीके नजर आते हैं क्यूकि इनकी जो बुद्धी मता है और ताकत है, वो बाकी के अन्यकुत्तों में नहीं नजर आती चाहे वो कितनी ही महंगी प्रिट के क्यों न हो बोटिया कुत्ता अधिकतर ठंडे इलाकों में पाला जाता है और इनकी एक और अच्छी खासियत यह होती है कि यह बच्चों पे कभी नाराज नहीं होते हैं बच्चों से यह बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और बोटिया कुत्ते ज्यादा तर काले रंग के होते हैं भोटिया कुत्ते नैसरगिक प्रतिभा के धनी होते हैं और इन्हें हिमालेई घास के मैदानों में भेडों के लिए प्रबंधक और सुरक्षा का काम सौपा जाता है भेडबकरी पालने वाले जो घुमन्तू लोग होते हैं जिने आम तोर पे हम पालसी कहते हैं वे इन भोटिया कुत्तों को अपनी और अपने बकरियों भेडों की सुरक्षा की द्रिश्टी से जो है अपने साथ रखते हैं ये कुत्ते बकरियों के जुन के आगे पीछे चलते हैं दाएं बाएं चलते हैं और उनके लिए एक सुरक्षा व्यूग की रचना कर देते हैं और उस समय इनके आस पास कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता पालसी लोग जो हैं बकरियों को जुन्डों में लेकर चलते हैं लेकिन ये भोटिया कुत्ते इतने समस्दार होते हैं कि उतने सैक्डों भेड बकरियों के अलग-अलग जुन में भी ये अपने जुन की जो सैक्डों भेड बकरियां होती हैं उनको बकु भी पहचान लेते और किसी की मजाल नहीं होती कि इनके जुमकी बकरियों, सामान या पालसी के बच्चों को हाथ लगा दे और अगर किसी इनसान ने या जानवर ने गलती से ऐसा कर भी दिया तो ये कोई चेतावनी नहीं देते, सीधे उन पर आक्रमन कर देते हैं बकरियों के साथ इनकी सांथ और मस्त चाल में चलते हुए जब इनने देखा जाता है तो इनसे सावधान रहने में ही भलाई होती है आम तोर पर जो 6-6 महीने तक पालसी लोग बकरियां लेकर भुग्याल और उंचे हिमाले छेतरों में रहते हैं और ज्याता तर इन लोगों के पास ये कुत्ता होता है पहले के जमान में जो है सिर्फ पालसी लोगों के पास ये भूटिया कुत्ता देखने को मिलता था लेकिन आज के जमाने की अगर बात करें तो कुत्ते पालने के जो शौकीन लोग हैं वो शौक्या तोर पे भी अब बोटिया कुट्टे को पालने लगे हैं और कुछ लोग अपनी खुद की घर की सुरक्षा की दृष्टे से जो है बोटिया कुट्टे को पालते हैं अच्छे बोटिया कुट्टे की पहचान क्या है ऐसा कहा जाता है कि जब भोटिया पैता होकर थोड़ा सा बड़ा हो जाता ह तो उसे बक्रियों और भेडों के साथ जंगल में छोड़ दिया जाता है अब इसको आप उनका अनुवांशिक लक्षन कहें या फिर कोई चमतकार कहें कि भोटिया जो है वो बक्रियों और भेडों की सुरक्षा में लगा रहता है उनके बच्चों तक की वो सुरक्षा करता है और अगर देखता है कि वो किसी मुश्किल में है तो उन्हें अपने जबडे में चोटे बच्चे को प्यार से उठा कर पालसी के पास ले आता है और भेडों के लिए बनाया हुआ इसका जो चक्र होता है वो अभेद्य होता है अब आपको ये लग रहा होगा कि पालसी लोग जो है इन्हें बच्चपन से ही ये सब सिखाते होंगे लेकिन ये बात सही नहीं है इन्हें कुछ ऐसा कुछ सिखाया नहीं जाता है ये इनका एक अनुवानशिक गुण होता है जो की इन्हें प्राकृतिक रूप में मिला होता है और इनकी जो वफादारी है सजक पहरेदारी है उसके कई सारे रोचक किस्से जो है पहाड में सुनने को मिल जाते हैं और सबसे बड़ी बात यह होती है कि एक जो तंद्रुस्त भोटिया कुटा होता है वो तेंदुए गुलदार और बाग को भी लोहे के चने चबवा सकता है लेकिन फिर भी यह सब जानवर जो है वो शिकारी है तो मौका मिलने पर वो भोटिया कुटे की गर्दन को दबूच सकते हैं तो इसले सुरक्षा के मद्दे नजर कुटे की गर्दन को कवच देकर सुरक्षित कर लिया जाता है ताकि जो भी यह शिकारी जानवर है वो पालसी लोग होते हैं वो इसे अपने एक परिवार के सदश्य के रूप में पालते हैं और यह हजारों की भीड में भीड में अपने भीड वक्रियों को पहचान लेता है इसकी समझदारी का अंदाजाग इसी बात से लगा सकते हैं और जो नीचले हिमाली छेतर होते हैं वहाँ पर भी बोटिया गुट्ये पाए जाते हैं लेकिन वहाँ इनकी मिली जूली प्रजाती मिलती है अगर आपको शुद्ध प्रजाती इनकी देखनी है तो आपको उच्छे हिमाली छेतरों में जो है जाना पड़ेगा जादा तर इनकी जो उच्छ जादा तर इनकी जो शुद्ध प्रजाती होती है वो हिमाचल के कुछ पार्ट्स में उत्राखन के गड़वाल कुमाओं के उच्छ हिमाली छेतरों में जो है देखने को मिलती है और दुनिया की सबसे बुध्धिमान और महेंगी प्रजातियो में जो है भूतिया कुत्ते आते हैं उत्राखन का जो उत्रायनी मेला लगता है प्रतिवर्ष वहां पर भी भूतिया कुत्तों की बिकरी जोर सोर से होती है तो इन कुत्तों को जो है वहां से खरीदा जा सकता है अगर आप भी इने लेने का प्लान बना रहे हैं तो आप ले अगर इन्हें मैदान में पालना है, इन्हें मैदान में परवरिश करने में ज्यादा महनत लगती है. तो दोस्तों ये था भूटिया कुत्ते के बारे में हमारा वीडियो इसी तरह के नई नई वीडियो और नई नई रोचक तथ्या जानने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर कर नभूले, thanks for watching.